पिछले 18 साल से जो सिंग्रॉली में गौर्णमेंट रे 18 साल से विधायक जो है बिजेपी की रहे तो मुझे नहीं लगता है कि सिंग्रॉली में बिजेपी पार्टी शफल रहे हैं वो पूरी तरह से असफल हो गई हैं बेरोजगारी चरम सिमा पर है, महंगाई चरम सिमा पर है, और कोई विभाग ठीक से काम नहीं कर रहा है, समस्याएं, अनगिनत समस्याएं हैं, जनता ने तो अपना फर्ज निभाया, लेकिन भारती जनता पार्टी बिलकुल उसका उलट काम की, जनता उनी की सरकार में, बीज इसीत रूप से जब जनता के अनुसार टिकेट है, तो जनता ही जीत सुनिसित करेगी, क्योंकि अठारा साल में जो भारती जनता पार्टी ने यहां जो कमपनी स्थापित की है, उसमें बाहर की लोग तो रोजगार पार हैं, लेकिन हमारे तो सिंडॉली की लोग हैं, चाहे जानने का कुछ प्रयास करेंगे, कुछ सवालों के जवाब हैं, जो आप तक भी पहुचाएंगे. जो सिंग्रॉली जिले में देखा जा रहा है कि सभी पार्टी आपने प्रत्यासी गोशित कर रहे हैं, कुछ पार्टी के नाम अभी तक लोके हुए हैं, कॉंग्रेस से आप यहां से सिंग्रॉली जिले से प्रत्यासी गोशित हुई हैं, तो आप सिंग्रॉली जिले में जो कि जहां तक लोगों से मिलने जुनने की बात है तो वह हम सब को एक साल से लोगों के बीच में ही रखे हैं चाहे भारा जोड़ो यात्रा से हो चाहे चौपाल गांधी बैठक हो जाहे हाथ से हाथ जोड़ो हो अभी महिला सम्मान योजना के दहर लगातार आम लोग एक सालों से पब्ली की बीच हुए ही है और हम लोग मिलना जोलना उसी में काम पाटी कभी चल रहा है हम लोगों से मिल भी रहा है एक चीज और मैं यह देखा गया है कि लगातार चुनोतियां आपके सामने जैसी पड़ती गई और आप उसमें कई चुनोतियां ऐसी रही आप खरी भी उतरी है आपने सिंग्रोली जिले में साबित किया है इस बार आपको क्या लगता है सिंग्रोली की जनता का जो प्यार है हमार आपको मिलेगा बेलकुल मिलेगा ओर यह जो टिकेट है वह सर्वे का अनुशारी दिती है कमना जी जनता के मनसा अनूरूप ही मुझे टिकेट दिय है तो निशीत मत रूप से जब जनता के अनुशाष टिकेट है तो जनता ही जी त dishonिचित करेगी सबसे बड़ी एक चीज और आती है सिंग्रोली जिले में जैसे की चुनाव आता है उस समय सभी निताओं की एक बात रहती है जनता को लेकर उनकी सुविदाओं को लेकर कारी सारी परशानियां जो है जनता की वह लगातार बनी रहती है उन मुद्दों को बना कर वह सामने सरकार मत्यप्रदेश में वो बीजेपी कि रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि सिंड्रॉली जिले में बीजेपी पार्टी सफल रही है, वो पूरी तरह से असफल हो गई है, जनता ने किसी वर्गार की कोई कमी नहीं, जनता ने पूरा कॉपरिट की जिस तरह से करना चाहिए जनता को, जनता ने तो अपना फर्ज नहीं बहाया, लेकिन भारती जनता पार्टी विल्कुल उसका उलट काम की, जनता उनी की सरकार में, वीजीपी सरकार में परिशान है, बेरोजगारी चरम सिमा पर है, महंगाई चरम सिमा पर है, और कोई विभाग ठीक से काम नहीं कर रहा है, समस्याएं, अंगिनत समस्याएं हैं, तो इस तरह से पुरा बदहाल स्थिति सिंगोली जिला है, इसमें काम करने की बहुत अवशक्ता है, और मुझे लगता है कि जन्ता मुझे इस बार अवसर देगी, अपना प्यार आश्रवाद देगी काम करने की हैं, धन्यवादना, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारी बात हो रही है, रेनु साज जी से जो कि कांग्डेस पार्टी की प्रत्याशी हैं, और उनका कहना है कि सिंग्रोली की जन्ता का जो प्रेम है, उनके लिए लगातार बना हुआ है और बना रहेगा, अब एक सवाल और है मैं जो की सबसे बड़ी सवाल सिंग्रोली जीले में, जो युवाओं के रोजगार को लेकर बनी रहती है, उसके लिए आप क्या कहेंगों? लेकि मैं पहले ही आपको बताए कि बेरोजगारी यहां चरम सिमा पर है, परिशान है युवाबच्ची है, और यह हमारे लिए भी बहुत बड़ी चुनौती है, जो अठारा साल में जो भारती जनता पाटी ने यहां जो कमपनी स्थापित किये, उसमें बाहर के लोग तो रोजगार पार हैं, लेकिन हमारे जो सिंग्रॉली के लोग हैं, चाहे लोग बस गया हैं, जो बाहर से भी लोग आया हैं, तो उनके लिए रोजगार की दिखते हैं, आए दिन गेट पर बायोडाटा लेके खड़े रहते हैं, आए दिन जड़ाप होती है, आपनों सब देखते होंगे, तो मैं समझती हूँ कि यहां हमारे फाउनरी की सरकार बन रही है, मैं निश्चित रुप से जनता भी मुझे यहां का नेक्तित बनागर के विधासवाब भेशती हैं, तो यह जो कमपनियां सिंडॉली में आए हुए हैं, इसके लिए एक नितिगत कानून बनाने का हम प्रयास करेंगे, जिसे के ऐसे भी पुर्ग में कमला जी बोले कि यहां को 70% रोजगार मिलना चाहिए यह 15 महिनी के सरकार में आए उसी को देख करके सुराज जी भी मामा जी भी ने 75% कर बोला है, लेकिन बोलने से नहीं होता है, आप बोलें वही चीज़ आप कर सकते हैं, कमला जी जो बोलते हैं वो करके बताते हैं, अंरेज Πार्टी जो करती हैं बोलती है, तो नितिगत भूते बनेंगे और जित्तिक कंपनी आएंगें, कोशिस हो कि 70% जो बात कमना जी की हैं उस तरह से वो यहां की कमपनियों में इस्थान दे खासकर जो टेक्निकल बच्चे पड़े हुए हैं और जो नॉन टेक्निकल भी हैं उनको भी रख करके वो छे मेहने साल बर ट्रेनिंग करके उसको उस कमपनी के लायक बनाया जाए जिस जो एक महिला उनने के नाते में उनकी सभाव को मैं अच्छी तरह महसूस करती हूँ तो यह चुनोती है हमारे सामने और हम लोग निशी तरुप से इसका हल निकालेंगे और इसके लिए कानून बनाएंगे बिधहक पारित करेंगे हमनों बिधास्वा में इस बात को रखें हैं यहां बिस्थापे ते कई कंपनिया आई हैं मूल भू सुभिधा भी नहीं दे रही है वो कंपनी तो यह बहुत दुखत बात है और मैं इस मुद्धे पर बिल्कुल काम करना चाहती हूं सिरोली की जितने मुद्धे हैं चाहे बेरुजगारी से संबंदित हो चाहे प्र करने का काम करूंगी और सिंग्रॉली की जंता का मैं आवाज बन करके काम करना चाहती है जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी हम जुड़े रेनों साजी से लगातार जिस तरीके से हम चुनावी न्यूज को कभर कर रहे हैं सभी प्रत्याशियों से मिल रहे हैं और आप तक उनकी खबर पहुचा रहे हैं अभी यहां सबसे बड़ा मुद्दा एक आया है कथनी और करनी में अंतर जिस तरीके से इन्होंने कहा कि शिवराज सिंग्चौहान की जो सरकार है वो जो कहती है वो करती नहीं है और इन्होंने जो कहा वो बोली है हम करके दिखाएंगे अब झाल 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 झाल